good evening friends, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel genius shiksha पर। तो दोस्तों आज के इस class में हम आपको जो है ना किताब के माध्यम से हिंदी पढ़ना सिखाएंगे। यदि आप जो है ना इस class को लास्ट तक और पूरे ध्यान से एक एक शब्द को देखते हैं तो आपको जो है ना पढ़ने के साथ साथ यदि आप लिखना भी सीख रहे हैं तो आपको लिखना भी आ जाएगा। तो आइए इस class को हम शुरू करते हैं। class को शुरू करने से पहले इस class को कर दीजिए Like और चैनल पर नए तो चैनल को कर लीजिएगा SUBSCRIBE और साथ में जो Bell icon दिख रहा है तो ऑल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिएगा। ठीक है, तो देखिए आज का हमारा कहानी है अग्नि परीक्षा। ठीक है, तो यहां पे देखिए 20 तीर्थयात्रियों, ध्यान रखिएगा अगर आप लिखना सीख रहे हैं तो आप जो है ना मेरे आवाज को सुन करके लिखिएगा। अगर आप पढ़ना सीख रहे हैं तो मेरे आवाज को सुनकर और ध्यान से देखिए यहां पे एक एक शब्द, ताकि आपको पढ़ना और लिखना दोनों आ जाए। ठीक है, का एक दल अपनी तीर्थ यात्रा पूरी कर वापसी, वापसी के लिए रवाना ही हुआ था कि आकाश पर घने बादल छाने लगे और कुछ ही क्षणों में घोर अंधकार फैल गया। देखते ही देखते वर्षा भी आरंभ हो गई। तेजी से पानी बरसने लगा।
रह रह कर बिजली चमक उठती, बादल गरजने लगते। तीर्थयात्रियों को आश्रय की कहीं कोई सूरत दिखाई नहीं दे रही थी। तभी बिजली के क्षणिक प्रकाश में उन्हें कुछ दूरी, देखिए यहाँ पे दूरी लिखा हुआ है, ये मिट गया है, ठीक है ना, तो इसको दूरी पढ़िएगा आप, ठीक है, पर एक इमारत दिखाई पड़ी। तीर्थयात्रियों ने संतोष की सांस ली और उस इमारत के नीचे किसी तरह एक दूसरे से सटकर खड़े हो गए, परंतु बरसात का जोर बढ़ता ही गया। बादलों की गर्जन तेज होने लगी। बिजली भी और अधिक तेजी से चमकने लगी।
अनजाने में ही यात्रियों के हृदय में रह रहकर यही विचार आने लगा कि उनमें कोई न कोई पापात्मा अवश्य है। उसी पापात्मा के कारण इस आंधी, बरसात और तूफान के रूप में ईश्वर अपना प्रकोप दिखा रहा है, किंतु वह पापात्मा कौन है, इसी प्रश्न में डूबे वे बार बार एक दूसरे की ओर संदेह की दृष्टि से देखने लगे। सभी एक दूसरे को शंका भरी दृष्टि से देख रहे थे। तीर्थयात्रियों के लिए यह स्थिति असहनीय हो उठी।
अंत में दल की सबसे बूढ़ी महिला जो लगभग सभी तीर्थों का भ्रमण कर चुकी थी, ने उस स्थिति से मुक्ति पाने का एक हल खोज निकाला। वह तीर्थयात्रियों को संबोधित कर कहने लगी, हम लोगों के बीच अवश्य ही कोई पापात्मा है। आज का यह भयंकर तूफान उसी की मृत्यु की पुकार है। अतः मेरा प्रस्ताव है कि हममें से प्रत्येक पीपल के उस पेड़ तक जाए और उसे छूकर वापस लौट आए। जो पापात्मा होगी वह वापस नहीं आ पाएगी।
परमात्मा का कोप वहीं उसी पर बिजली बनकर टूट पड़ेगा। यह कहकर औरत किसी के उत्तर के लिए रुकी भी नहीं। तूफान में ही बाहर निकली और एक बार भी मुड़कर देखे बिना उस पीपल को छूकर लौट आई। दूसरे लोग भी एक एक करके बाहर निकलने लगे। पीपल के वृक्ष तक जाते, उसे छूते और वापस लौट आते। दल का अंतिम सदस्य बीसवां व्यक्ति ही अब रह गया। शेष इस अग्नि, देखिए यहाँ पे अग्नि है, मिट गया है, ठीक है ना, अग्नि परीक्षा में पास होकर अपने धर्मात्मा होने का प्रमाण दे चुके थे। वह बीसवां व्यक्ति सत्तर वर्ष का एक बूढ़ा मनुष्य था।
और अपने आचरण के लिए प्रसिद्ध था। सारा गांव उसकी प्रशंसा करते न थकता था। उस वृद्ध ने बाहर जाकर पीपल के पेड़ को छूने में बहुत आनाकानी की। उसने कहा, ये सब बेकार की बातें हैं, बच्चों के खेल से अधिक इस बात का कोई महत्व नहीं है। किंतु किसी ने उसकी बात का उत्तर नहीं दिया। वे उसकी ओर घृणा की दृष्टि से देखते रहे। सभी को यही लग रहा था कि इसी के कारण हम पर यह संकट आया है। महिला ने जो इस अग्नि परीक्षा की जन्मदात्री थी, उस व्यक्ति पर गुस्सा करते हुए कहा, मूर्ख, क्या समझता है कि परमात्मा के कोप से बच जाएगा। लाचार होकर वृद्ध भी उस पीपल के पेड़ को छूने के लिए निकल पड़ा। निकट पहुंचकर वृद्ध ने उस पेड़ को छुआ ही था कि उसी क्षण एक तीव्र आवाज के साथ आसमान से बिजली गिरी। बिजली गिरी अवश्य, पर कहाँ? उस पीपल के पेड़ पर नहीं, वरन उस पेड़ से दूर जहां बाकी के उन्नीस तीर्थयात्री अपने अपने धर्मात्मा होने का प्रमाण देकर उस वृद्ध को देख रहे थे जो अपनी अग्नि परीक्षा देने गया था। सच तो यह था कि उस धर्मात्मा की वजह से सभी लोग जीवित थे। तो ये रहा आज का हिंदी पढ़ने का class. तो चलिए आज के इस class में बस इतना ही। आज का यह स्टोरी आपको कैसा लगा है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस class को जो आप अपने सभी फ्रेंड को भी शेयर कर दीजिएगा। जय हिंद फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट class में।